नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep channel. दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करेंगे Daily Current Affairs में 24th July 2021 के न्यूज़पेपर में से, जो कि आपके exam CHSL, combined graduate level, NTPC, intelligence bureau, CPUSI, Delhi police and other state services exam like UPPCS, Bihar, Rajasthan के साथ साथ बैंकिंग एग्जाम के Current Affairs के लिए यह हेल्प करेगी। तो आइए एक एक करके डिस्कस करते हैं। आज के नेशनल अफेयर्स में राष्ट्रीय मामलों में खबर है essential defence service bill introduce in Lok Sabha. तो दोस्तों जैसा कि यह एक ऑर्डिनेंस था जिसे Lok Sabha में पेश किया गया है। The central government introduce the essential defence service bill 2021 in Lok Sabha, यानी लोअर हाउस, अपर हाउस और लोअर हाउस दोनों के बाद यह राष्ट्रपति के पास जाता है और राष्ट्रपति इसको अनुमोदन कर देते हैं, फिर यह कानून बन जाता है। तो minister of state for defence Ajay Bhatt introduced to the bill amid a huge uproar from the opposition. चूंकि हंगामे के बीच यह किया गया, विपक्ष इसका विरोध कर रहा है कि इससे जो है जो कर्मचारी हैं या संघ है उसको नुकसान होगा। तो the bill will replace the essential defence service ordinance, यानी यह किसका, यह अध्यादेश था। अब इसको जो है एसेंशियल रक्षा सेवा बिल के रूप में करार, जो कि अभी 30 जून को लाया गया था। इससे क्या होता है, इसमें यह व्यवस्था दी गई है कि अब हड़ताल नहीं कर सकते, स्ट्राइक नहीं कर सकते। तो as per the provision of the bill it provide for the maintenance of the essential defence services in order to ensure the security of the country and the life and property of the public at large. तो इस तरह से statement of object and reason of the bill states that it is essential for the defense preparedness of the country to maintain an uninterrupted supply of ordnance fund to the armed force and to continue the work of the ordnance factories without any disruption. तो यह जो है इसमें कोई बिना व्यवधान के, जो कि यह ओ एफ बी यह जुड़े कई संगठन हैं, वह सब जो हड़ताल वगैरह करते हैं, तो इस पर अब यह कंट्रोल लगाएगा। तो यह बिल इसके आधार पर अगर यह फिर से कर्मचारी हड़ताल पे जाते हैं तो दस हजार रुपये या दोनों में दंडित किया जा सकता है, एक साल की जेल की जा सकती है। अब बढ़ते हैं दोस्तों IIT-K यानी IIT Kanpur launches technology innovation hub to find cyber security solution for anti drones technologies. यानी आईआईटी कानपुर ने ड्रोन विरोधी प्रौद्योगिकियों के लिए साइबर सुरक्षा समाधान खोजने के लिए प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र को लॉन्च किया है। तो इस तरह से after a rigorous application process 25 research and development principal investigators and 13 startups were selected. यानी इसके लिए 13 स्टार्टअप और 25 अनुसंधान विकास प्रमुख चयनकर्ताओं को चयनित किया गया है। The presence of cutting edge technology in cyber security is accompanied by an increasing need to protect digital assets and deploy solution for the common public as well as government and industry. ऐसा आईआईटी कानपुर के ने कहा है। तो तो आईआईटी कानपुर इसका जो हब, इसका नाम रखा गया है, जो लॉन्च किया है सी थ्री आई हब, यानी आईआईटी कानपुर का सी थ्री आई हब महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचे सहित साइबर स्पेस यानी साइबर सिक्योरिटी, उसकी सुरक्षा पर यह सेंट्रलाइज होगा। Make in India cyber security solution are being promoted by the government to counter the growing threats from India's neighbouring countries like China, Pakistan. अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा पाकिस्तान लगातार ड्रोन हमले कर रहा है, तो इन सब पर जो है यह कंट्रोल करेगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है यूनेस्को। यूनेस्को का नाम तो सुना ही होगा दोस्तों, United Nation Educational Scientific Cultural Organisation, यानी संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक सांस्कृतिक संगठन, which headquarter in Paris, Paris में इसका मुख्यालय है। तो हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप प्रोजेक्ट इसने 2011 में लॉन्च किया था, जिसमें दक्षिण एशिया के 8 शहरों में भारत के 4 शहरों को चयनित किया गया है, जिसमें से मध्य प्रदेश के 2 शहर ओरछा और ग्वालियर भी इस परियोजना के तहत सेलेक्ट हुए हैं। तो सीएम शिवराज सिंह चौहान कौन है? यह मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। तो इन्होंने इसे वर्चुअल तरीके से लॉन्च किया है। तो इस तरह से मध्य प्रदेश पर्यटन को एक नया आयाम मिलेगा, यहाँ रोजगार के अवसर पैदा होंगे। तो इस तरह से 6 city of South Asia including India cities of Varanasi and Ajmer, यानी भारत में वाराणसी और अजमेर के साथ साथ 2 और हो गए, कौन कौन? ओरछा एंड ये ध्यान रखेंगे यह ग्वालियर, दो को शामिल किया गया है। तो इस तरह से यह भी महत्वपूर्ण है। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंटरनेशनल अफेयर्स में, Liverpool remove from UNESCO World Heritage List. फिर से यूनेस्को की खबर आ गई। तो लीवरपूल ये कहाँ है? यह ब्रिटेन में है। तो the World Heritage Committee has remove the Liverpool maritime mercantile city from the UNESCO World Heritage List. तो इसकी सूची से हटा दिया गया है और इसे 2000 में शॉर्टलिस्टेड किया गया था। तो the city consisted of six location including Pier Head, Albert Dock and William Brown Street. यह छह थी। तो इसमें से अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी में दुनिया के प्रमुख व्यापारिक केंद्र यानी ट्रेड सेंटर्स को डेवलप करने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। In 2012 after a proposal for large scale redevelopment of these historic dockland, UNESCO included them in the list of world heritage in danger. यानी यह संकटग्रस्त विश्व विरासत सूची में इन्हें शामिल किया गया था, लेकिन यह निर्णय यूनेस्को समिति द्वारा गुप्त मतदान के बाद लिया गया और Liverpool को इस दर्जे से हटाने का निर्णय लिया गया। हालांकि इस निर्णय से उसकी प्रतिष्ठा पर कह सकते हैं दाग लगेगा, प्रभावित होगी। अब बढ़ते हैं दोस्तों यूनेस्को के बारे में थोड़ा जान लीजिए। तो मैंने बताया था United Nation Education Cultural Scientific and Cultural Organization. दोस्तों इसमें याद रखिएगा it was establish in 1946 और भारत 1946 से ही यूनेस्को का मेंबर रहा है। यूनेस्को में 193 member except America and Israel, सात सहयोगी सदस्य हैं और दो पर्यवेक्षक सदस्य हैं। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? पेरिस में है। और पेरिस क्या है? Which is situated on the bank of Seine river. ये भी पॉइंट याद रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Chinese President Xi Jinping visited Tibet for the first time amid tension with India. यानी भारत से चलते तनाव के बीच फिर भारत को तनाव देने के लिए चाइनीज राष्ट्रपति शी जिनपिंग भारत के एकदम सीमा के पार यानी सीमा के पास तिब्बत में वह आए हैं। तो इस तरह से फिर से हलचल हो चुकी है। तो यह कौन सी सिटी में आए हैं? तो Chinese President Xi Jinping has visited the Tibetan city bordering Arunachal Pradesh amid the ongoing tension with India. The city named Nyingchi is strategically very important. यानी कह सकते हैं सामरिक दृष्टिकोण से नियांगची बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एकदम सटा हुआ है अरुणाचल प्रदेश से। अगर अभी हम मानचित्र में दिखाएंगे आपको तो यहीं पर यह है। तो इस तरह से यह कह सकते हैं कि Xi then visited the Nyang river bridge which is called Yarlung Zangbo in Tibetan to inspect ecological conservation in the basin of Brahmaputra river. तो यारलुंग जांगबो को तिब्बत में चीन में इसको ब्रह्मपुत्र को यारलुंग जांगबो कहा जाता है और तिब्बत में सांगपो भी कहते हैं और न्यांगची। तो इस तरह से talking about Nyingchi, it is the city in Tibet which is adjacent to the border of Arunachal. मैंने यही कहा कि यह अरुणाचल प्रदेश के एकदम बॉर्डर पर स्थित है। यही कारण है कि सामरिक दृष्टिकोण से यह बहुत महत्वपूर्ण है, खासकर चीन के लिए। तो इस तरह से चाइना शांति से बैठा नहीं हुआ है और चाइना और भारत के बीच में जो जो एलएसी है इसे लाइन एक्चुअल कंट्रोल कहा जाता है। 3488 किलोमीटर की सीमा है। जैसे सबसे लॉन्गेस्ट जो बाउंड्री जो भारत और मतलब पड़ोसी देशों में है वो बांग्लादेश है, 4096 किलोमीटर है। उसके बाद जो है चीन का ही आता है, ये ध्यान रखेंगे। तो Chinese leader visit Tibet regularly but Xi Jinping who chairs the Communist Party of China and the Central Military Commission is the first senior leader to be visiting Tibet in year. यानी कई सालों के बाद यहाँ पर इस तरह की पहल, और यहाँ पर पहले से ही बुलेट ट्रेन की शुरुआत की है और जैसा कि शी जिनपिंग ने कहा है कि यह ट्रेन और यह शहर हमारे लिए हमारी सुरक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है। यानी अगर चीन का भारत के साथ संघर्ष होता है तो यह रेलवे लाइन रणनीतिक रूप से काफ़ी काम आएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको मैं मानचित्र में थोड़ा सा दिखाने के लिए, ये देख रहे हैं नियांगची, ये पूरा अरुणाचल प्रदेश है और ये देख रहे हैं यहाँ से ये ट्रेन है, ये यहाँ से इसको जोड़ते हुए जाएगी। तो यह कह सकते हैं कि जैसे मान लीजिए कोई भारत और चीन के बीच संघर्ष होता है तो ये बहुत हेल्प करेगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी में, fire in the forest of Siberia. अब सोचिए साइबेरिया पूरी तरह से यह ठंडा क्षेत्र है, टेम्परेट रीजन, इवन टेम्परेट से भी मतलब और कह सकते हैं टेम्परेट और ऊपर आर्कटिक क्षेत्र के अंतर्गत ही आता है, उसके बावजूद भी यहाँ के जंगलों में आग, यानी इसके पीछे कहीं ना कहीं क्लाइमेटिक चेंज, ग्लोबल वार्मिंग कारण बन रहा है। तो recently Russia's coldest city Yakutsk, a major region in the Europe as well as many parts of America are in the grip of uncontrollable forest fire causing heat wave in these countries. यानी यहां पर लू चल रही है। Climate change and poor land management are the possible reason being attributed to this fire by expert. यानी विशेषज्ञों की यही राय है कि कहीं ना कहीं यह जलवायु परिवर्तन और खराब भूमि प्रबंधन इसके पीछे कारण है। तो more than 6.5 million acre of land in Yakutia have burnt and the smoke from this wildfire is moving toward Alaska due to the strong gust of wind. इस तरह से धुआं बढ़ रहा है, अलास्का तक प्रभावित हो रहा है। अलास्का इज नाउ, अब यह पहले रशिया का पार्ट होता था, but now it is an part of America and largest state of America, ये ध्यान रखिएगा। तो इस तरह से why are wild fire raging in Russia's coldest city, क्यों, ऐसा क्या कारण है? तो यही विशेषज्ञों का कहना है कि साइबेरियाई गणराज्य, जिसे याकूतिया भी कहा जाता है, सखा में जलवायु परिवर्तन के कारण इन दिनों भीषण आग लगी हुई है। तो regional official have also highlighted that the average temperature in the region cross 20 degree Celsius in June, which is 5 degree higher than the region's average temperature. सोचिए 5 डिग्री अधिक तापमान है जो औसत तापमान से, तो यही कारण है कि यहां पर यह आग लग रही है। Along with rising temperature, record drought and 16 times lower than normal rainfall levels have fueled this wildfire in Yakutia या सखा। तो इस तरह से and other fire around the world, दुनिया भर में, अपने भारत में उत्तराखंड में लगी हुई है। तो इस तरह से द Botlek wild fire is Oregon US में जो है, और इसी तरह से शुष्क गर्मी जंगलों की आग अमेरिका के पूर्वी तटों में फैल रही है। ब्रिटिश कोलंबिया में भी आपातकाल घोषित कर दिया गया है। तो यह जंगल की आग है क्या, सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ आती है। तो forest fire is defined as a uncontrollable fire that engulfs forest, grassland and peatland etcetera. तो यानी कह सकते हैं कि जंगल में लगी आग को एक बेकाबू आग के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, अनकंट्रोलेबल, जो जंगलों और घास के मैदानों, पीटलैंड आदि को चपेट में ले रही है। तो forest fire can be caused by natural factor such as global warming, dry humid climate, dried up vegetation, lightning, volcanic eruption and many other human activities. सबसे बड़ा यानी ह्यूमन एक्टिविटीज भी इसमें कारण होता है। तो जंगल की आग का मौसम क्या है? तो यह जनरली मई टू अक्टूबर के बीच में यह ज्यादा सक्रिय होती है। और दोस्तों जलवायु परिवर्तन से ही यह बढ़ रहा है जंगल की आग का खतरा। यानी मौसम की ऐसी घटनाएं जो कभी हर 100 साल में घटती थी, अब क्या हो रहा है, एवरी 10 ईयर में हो रहा है। तो जाहिर सी बात है, तो ये आईपीसीसी याद रखना 1988 में इसकी स्थापना की गई थी, international panel on climate change. ये यही सारी रिपोर्ट ही देता है, ड्रॉट, जहां फ्लड आ रहा है, तूफान, स्टॉर्म, इन सब के बारे में जानकारी उपलब्ध है, यानी क्लाइमेटिक चेंज के बारे में यह बताता है। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट स्कीम में आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री वय वंदना योजना। यानी प्रधानमंत्री वय वंदना योजना यह है बेसिकली इट इज फॉर यानी ओल्ड एज पीपल, पेंशन है ये, इसमें पेंशन मिलती है। तो ये 2017 में 4 मई 2017 को यह लॉन्च हुई थी। Under this if a person 60 year or more year of age opt for monthly pension then he will get interest at the rate of 7.4%। याद रखिएगा मंथली में 7.4% एंड ईयरली अगर करता 7.66% की दर से ब्याज मिलेगा। तो although there has been a slight cut in the interest rate due to COVID nineteen pandemic, इसकी वजह से थोड़ा सा कमी की गई है। और यह वन टाइम इन्वेस्टमेंट स्कीम है। इस under this scheme one one lakh sixty two thousand one sixty two will have to be invested for a pension of rupees thousand per month, यानी एक हजार रुपया आपको जमा करना होगा। तो the maximum investment that can be made in this scheme is 15 lakh, यानी अधिकतम 15 लाख रुपए तक का इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, जिसमें व्यक्ति को 10 साल तक 9,250 रुपए मंथली पेंशन मिलेगी। और इसमें प्लान के कई ऑप्शन हैं, जैसे वन टाइम में आप pension benefit by selecting any option, monthly, quarterly, half year और एनुअली। लेकिन अगर आपने मंथली या जो भी कर दिया तो उसमें फिर सेलेक्ट कर लेंगे तो वो चेंज नहीं होता है। और इस स्कीम से जुड़ने की जो डेडलाइन है 2023 तक रखी गई है। इससे देश में रह रहे हर भारतीय नागरिक को इसका लाभ मिल सकेगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों various national international personality news में।
आज हम बात करेंगे मुख्तार अब्बास नकवी जी की। यह राज्यसभा में उपनेता, पहले उपनेता पीयूष गोयल साहब थे, अब पीयूष गोयल साहब को जो है सदन का नेता बना दिया गया है, उनको प्रमोट कर दिया गया है, अब इनको उपनेता बनाया गया है। तो यह जो है यूनियन माइनॉरिटी अफेयर मिनिस्टर है Mukhtar Abbas Naqvi as a deputy leader of the Rajya Sabha. Rajya Sabha जिसे अपर हाउस कहा जाता है, इसे प्लेटफॉर्म ऑफ इंटेलेक्चुअल कहा जाता है, बुद्धिजीवियों का मंच कहा जाता है। It is a permanent house, its tenure is six year and every two year one by third member इसमें रिटायर होते हैं और यह कभी सदन इसका विघटन नहीं होता है। It is permanent house. तो Naqvi a senior BJP leader has good hold on parliamentary matters, इन पर अच्छी पकड़ रखते हैं, यही कारण है कि इनको चुना गया है। विपक्षी नेताओं से भी इनके बड़े अच्छे संबंध रहे हैं, ऐसे में बिल वगैरह पारित कराने में इन लोगों का बड़ा अहम योगदान रहेगा। हालांकि पहले जो सदन के नेता थावरचंद गहलोत हुआ करते थे, इनके बारे में मैं चर्चा कर चुका हूं। तो यह जो है कर्नाटक के अब जो है गवर्नर हो गए हैं, तो उन्हीं की जगह पीयूष गोयल साहब आए। तो पीयूष गोयल एंड अब नकवी, इन्हीं के ऊपर, इनके पास अब कमान है राज्यसभा में बिल पारित कराने का, पूरा जो है इन्हीं के पास अब रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अब बढ़ते हैं दोस्तों बुक्स एंड अवार्ड्स में। Vice admiral Vinay Badhwar receives Alexander Dalrymple award. तो यह जो है भारत के प्रमुख हाइड्रोग्राफर वाइस एडमिरल विनय बधवार को ब्रिटिश सरकार ने हाइड्रोग्राफी और नॉटिकल कार्टोग्राफी के क्षेत्र में उनके कार्यों के लिए प्रतिष्ठित अलेक्जेंडर डेलरिम्पल पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया है। दोस्तों ये 2019 में ही इनको, 2019 का इनको पुरस्कार मिला था, लेकिन कोरोना के कारण यह पुरस्कार समारोह में देरी हुई, अब जाकर के उन्हें यह मिला है और यह पुरस्कार 2006 में इस्टेब्लिश किया गया था। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Sandesh Jhingan wins AIFF men's footballer of the year award. इसी में हम साथ में आगे अभी हमें वुमेन्स का भी बता देंगे। तो Indian national football team and ATK Mohun Bagan defender, ये एटीके मोहन बागान जो है क्लब से खेलते हैं। Sandesh Jhingan has been named the all India football यानी प्लेयर ऑफ द ईयर इन्हें चुना गया है। बेंगलुरु फुटबॉल क्लब के मिडफील्डर सुरेश सिंह वांगजाम को emerging player of the year चुना गया है। तो इसी तरह से महिलाओं में बाला देवी, यह तीसरी बार इनको प्लेयर ऑफ द ईयर चुना गया है, और जबकि महिलाओं में Manisha Kalyan emerging player of the year, तो ये चार याद रखिएगा, और बाला देवी तीसरी बार यह पुरस्कार जीत रही हैं। तो इस तरह से संदेश झिंगन इनको जो है याद रखेंगे कि 2014 में emerging player of the year पुरस्कार मिल चुका है और यह जो है 2020 में अर्जुन पुरस्कार भी जीत चुके हैं। तो इस तरह से यह भी पॉइंट, ये दोनों लोग हैं, ये महिलाएं। थोड़ा सा ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के बारे में जान लीजिए कि इसकी इस्टेब्लिशमेंट 1937 में हुआ था।
दरभंगा में हुआ था और इसका जो हेडक्वार्टर है द्वारका दिल्ली में है। इसके वाइस प्रेसिडेंट सुब्रत दत्ता हैं और प्रफुल्ल पटेल इसके प्रेसिडेंट हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों banking and finance related news में। Magma Fincorp renamed as Poonawalla Fincorp Limited, यानी अब मैग्मा फिनकॉर्प लिमिटेड का रीनेम कर दिया गया है, अब पूनावाला फिनकॉर्प लिमिटेड कहलाएगा। इसको यहाँ पर फिनकॉर्प होगा, ये ध्यान रखिएगा, छोटी की मात्रा रहेगी। तो RBI registered non banking finance company Magma Fincorp Limited has now been renamed as Poonawalla Fincorp Limited and the rebranding activity has been initiated. तो इस तरह से रिब्रांडिंग एक्टिविटी को शुरू कर दिया गया है। The move comes after Adar Poonawalla led Rising Sun Holding Private Limited bought a controlling stake in Magma Fincorp on May 21, 2021। तो इसके बाद यह कदम उठाया गया है। तो इस तरह से अब इसमें जितने भी पूनावाला ने ब्रांड के तहत अपने नए अवतार में ग्रुप उपभोक्ता और एसएमई सेगमेंट पर भी अपना ध्यान सेंट्रलाइज करेगा। तो Magma Fincorp Limited is a non deposit taking non banking finance company है। और दोस्तों यह कंपनी 30 साल से अब परिचालन कर रही है। बीएसई एनएसई में भी यह लिस्टेड है। 21 राज्यों में उपस्थित इसकी शाखाएं 297 हैं। इसमें ग्राहकों की संख्या लगभग 54 लाख है। तो यह भी पॉइंट याद रखेंगे। अब बढ़ते हैं स्पोर्ट न्यूज में। India won the one day series 2-1, यानी भारत और श्रीलंका के बीच में जो तीन दिवसीय एक जो है तीन तीन मैचों की श्रृंखला थी एक दिवसीय मैचों की, जिसमें भारत 2-1 से तीसरा मैच हालांकि भारत हार गया है और श्रीलंका 9 साल बाद अपनी धरती पर यह पहला मैच भारत के खिलाफ 10 मैचों में पहली बार यह जीता है। 9 मैच भारत इससे इसको हरा चुका है। तो इस तरह से यह तीसरा और आखिरी वनडे था। तो इस तरह से भारत जीत चुका है। इसमें अविष्का फर्नांडो को मैन ऑफ द मैच जो तीसरा मैच था और जो है man of the series Surya Kumar Yadav को चुना गया है। सूर्य कुमार यादव हमारे देश के खिलाड़ी हैं और इस बार 5 खिलाड़ी डेब्यू किए हैं 1980 के बाद, ये भी एक रिकॉर्ड बना है। यहाँ पर इंडियन प्लेइंग 11 जो टीम है ये देख लीजिएगा और श्रीलंकन प्लेइंग 11 टीम ये पार्टिसिपेट की थी। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट डेज में। आज इनकम टैक्स डे है, आयकर दिवस है। The Central Board of Direct Taxes CBDT celebrated 161 income tax day, also known as Income Tax Day, on 24 July 2021. Every year 24 July is celebrated as Income Tax Day in India. तो यह क्यों मनाया जाता है? क्योंकि आज ही के दिन 1860 में इसकी यानी शुरू किया गया था और यह 2010 से मनाया जा रहा है, ये भी ध्यान रखेंगे। तो यह जेम्स विल्सन द्वारा 1860 में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में, प्रथम विद्रोह कब हुआ था? 1857 में रिवोल्ट हुआ था। तो नुकसान की भरपाई के लिए भारत में आयकर पेश किया था जेम्स विल्सन ने, ये भी ध्यान रखेंगे। और यहाँ पर केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के बारे में जान लीजिए। प्रेसिडेंट इसके जो है जगन्नाथ विद्याधर मोहपात्रा जी हैं। इसका एस्टेब्लिशमेंट 1964 में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। इसके फर्स्ट प्रेसिडेंट थे जमुना प्रसाद सिंह। अब बढ़ते हैं दोस्तों, आज हम लोग हिस्ट्री के सीरीज में अकबर, महान सम्राट अकबर की बात करेंगे मुगल वंश में। तो अकबर तैमूर वंशावली में मुगल वंश का थर्ड कह सकते हैं, डायनेस्टी का थर्ड रूलर था और अकबर को अकबर आजम शहंशाह अकबर भी कहा जाता था। तो यह अपनी नीतियां खासकर जो है सभी लोगों को लेकर चलता था। During his period Akbar respected all religions, treated people of all caste classes as equal and establish friendship with them. यानी सभी के लिए समान धर्म, सभी के धर्मों का सम्मान यह करता था। और दोस्तों इसका जन्म जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर का जन्म 15 अक्टूबर 1542 अमरकोट में हुआ था। Akbar was born on the full moon, पूर्णिमा के दिन हुआ था, तो वह इसीलिए बदरुद्दीन मोहम्मद अकबर रखा गया था इसका नाम। तो यहाँ बद्र का अर्थ ही होता है पूर्ण चंद्रमा, तो अकबर उनके नाना शेख अली अकबर जामी के नाम से लिया गया है। तो Akbar expanded Mughal power to most part of its Indian subcontinent, यानी पूरी तरह से दक्षिण में विजय प्राप्त किया, उत्तर में विजय प्राप्त किया। अकबर का जो शिक्षक था, teacher Abdul Latif was an Iranian scholar. और Akbar coronation took place on 14 February 1556, Kalnaur में इसने जो है राज्याभिषेक कराया था। और दोस्तों पानीपत का सेकंड बैटल अकबर और किसके, हेमू के बीच में हुआ था, उसमें बैरम खां का बहुत इंपॉर्टेंट रोल था। बैरम खां उसका संरक्षक था 1560 तक। तो इस तरह से कहा जाता है कि जो है अपने आप को कह सकते हैं मुक्त किया था पंद्रह सौ बासठ में अकबर ने। पंद्रह सौ बासठ तक अकबर, महामाई मनगा, इन सब का बड़ा अधिकार था इनके ऊपर। फिर जो है निर्णय लेना शुरू किया अकबर ने। तो पानीपत की दूसरी लड़ाई जिसमें हेमू की हार हुई थी, बैरम खां हज के लिए गया। चूंकि बैरम खां, महामाई मन, मनगा, इन सब में काफी कॉन्फ्लिक्ट था, तो इनको भेज दिया गया हज के लिए, वहीं रास्ते में इनकी हत्या कर दी गई। हल्दी घाटी का युद्ध बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, चूंकि राणा महाराणा प्रताप के बीच लड़ा गया था ये युद्ध। न कहा जाता है कि राणा प्रताप जीते थे ना अकबर जीते थे। यह एक तरह से बहुत विनाशकारी, इसमें मान सिंह इनके अकबर के सेनापति थे। गुजरात विजय के दौरान अकबर पुर्तगालियों से मिला और यहीं पर उसने पहली बार समुद्र को देखा था। He founded a religion called Deen Ilahi. तो यह दीन इलाही धर्म इसने चलाया था, यानी इसमें जो है सबको, यानी हिंदू और मुस्लिम धर्म का मिक्स और जैन धर्म, सभी बातों को इसने इसमें शामिल किया था। हालांकि यह जो दीन इलाही धर्म है यह बहुत ज्यादा सक्सेस नहीं रहा और इसका जो स्वीकार करने वाला प्रथम और अंतिम हिंदू शासक बीरबल ही था, जो उनके नौ रत्नों में से एक था। तो अकबर हरिविजय सूरी, ये भी कई बार आप लोगों के एग्जाम में आया हुआ है, जगत गुरु की उपाधि प्रदान की थी अकबर ने। और राजस्व प्राप्ति की जब्ती प्रणाली अकबर के ही शासनकाल में शुरू हुई थी। और अकबर के दरबार का प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन था और अकबर के दरबार का जो चित्रकार अब्दुल समद था। तो यह नौ रत्नों में से सब एक थे। इनके नौ रत्न देख रहे हैं ना, अबुल फैजल, फैजी, तानसेन, राजा बीरबल, राजा टोडरमल, यह जो है राजा मान सिंह, अब्दुल रहीम खान खाना, मुल्ला दो प्याजा और फकीर अजुद्दीन। तो इस तरह से यह सब अकबर को सिकंदराबाद के पास दफनाया गया था। अकबर के समकालीन सूफी संत शेख सलीम चिश्ती साहब थे, ये भी पॉइंट याद। और अबुल फजल राज दरबार के राजकवि थे और अबुल फजल ने अकबरनामा और आईने अकबरी जैसी प्रसिद्ध पुस्तकों की भी रचना की थी। सम्राट तानसेन की गणना भारत के महान गायकों, मुगल संगीत के संगीतकारों और बेहतर संगीतज्ञों में की जाती थी। तो तानसेन का नाम अकबर के प्रमुख संगीतज्ञों की सूची में सर्वोपरि था। तो तानसेन नौ रत्नों में से एक था। यूसुफ जई के विद्रोह को दबाने के लिए बीरबल की हत्या हो गई थी। इसी तरह से 1602 में सलीम ने जो है अबुल फजल को रास्ते में ही हत्या करवा दिया था। और मुगलों की राजकीय भाषा फारसी थी। और अकबर के काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग कहा जाता है, golden period of Hindi literature. इसी तरह आर्किटेक्चर आगे चर्चा करूंगा शहंशाह के काल। तो इसी तरह से गोल्डन पीरियड ऑफ पेंटिंग जो है चित्रकारी का स्वर्ण युग कहा जाता है जहांगीर के, तो ये आगे अभी चर्चा होगी। तो इस तरह से बुलंद दरवाजे का निर्माण भी कराया था। अब्दुल समद को जो है मोहम्मद हुसैन कश्मीरी दिया गया था तमगा। और यह इनिशिएटिव्स हैं, इनके वर्क हैं, ये ईयर याद रखिएगा। जैसे कि दास प्रथा से मुक्ति की अपने आप को, अकबर को हरम दल से मुक्त किया, तीर्थ यात्रा कर समाप्त किया, जजिया कर समाप्त किया, इबादत खाने का यहाँ पर लोग आकर बैठते थे, इबादत करते थे, 1571 में किया था, दीन इलाही धर्म 1500। तो ये क्रम से इसको कई बार आप लोगों में एग्जाम में आ जाता है, तो इसे जरूर देखिएगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों आप लोगों के सेक्शन में, जो कि बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में हैं अमरजीत सिंह बल्लू, अशोक जैन, जेबुनिसा अजमेरा, जगबंधु दास, नीरज यादव, संध्या रानी सामंतरा, पृथ्वी, साई तेजा डुग्गी, मिली, विनोद जायसवाल, श्री रंजन जी, आर टी शर्मा, संजय नेगी, पिंकी वर्मा, स्वप्निका सिंह, रेणुबाला, प्रदीप शर्मा, मोनी गुप्ता, राजकुमारी देवांगन, अमित, अभिषेक यादव, नरेंद्र गुर्जर, संदीप यादव, दिव्यांशी सिंह, पॉम्पी दास, रवि पटेल, मुदित दीक्षित। इतने लोगों ने कमेंट और उत्तर दोनों दिए हैं। आशा करता हूं कि आज और ज्यादा से ज्यादा लोग उत्तर, आप लोग इन प्रश्नों के उत्तर जरूर देने का प्रयास करें। आज आप लोगों के सामने पहला क्वेश्चन है, which bill has recently replace the essential defence service ordinance 2021, यानी किस बिल ने हाल ही में आवश्यक रक्षा सेवा अध्यादेश 2021 का स्थान लिया है? Defence service bill, important service bill या ऑर्डिनेंस बिल या essential defence services bill. Next है, Which technology innovation hub has been launched by IIT Kanpur to find cyber security solution for anti-drone technology? इसमें क्या होगा? डी थ्री आई हब होगा या सी थ्री आई हब होगा या इंटेल हब होगा या सी इलेवन हब। अब बढ़ते हैं दोस्तों, तीसरा प्रश्न है, the cities of Orchha and Gwalior have been selected by UNESCO under its historic urban landscape project. Where are these cities situated? यह दोनों शहर कहाँ हैं, किस राज्य में हैं? कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार। इन और नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following has been removed from UNESCO World Heritage List? Bath, Liverpool, Greenwich या जुरासिक तट। इस तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है, when was the Pradhan Mantri Vaya Vandana Yojana launch? 2015, 16, 17 या 18। अब बढ़ते हैं दोस्तों, सिक्स क्वेश्चन है, who won the 2020-21 AIFF men's footballer of the year award? यानी किसने जीता? Sunil Chhetri, Sandesh Jhingan, Suresh Singh Wangjam, Anirudh Thapa. And next question है, who has been made the deputy leader of the house in Rajya Sabha? उपनेता किसे बनाया गया? मुख्तार अंसारी, पीयूष गोयल, मुख्तार अब्बास नकवी, अनुराग ठाकुर। तो इस तरह से आठवां प्रश्न आपके सामने है, which player got the man of the series in the India Sri Lanka 3 day match series, one day series में? तो Shikhar Dhawan, Prithvi Shaw, Surya Kumar Yadav, Hardik Pandya. And next question है, when is the income tax day observe in India? 22 जुलाई, 23 जुलाई, 24 जुलाई या 25 जुलाई। एंड लास्ट क्वेश्चन है, when did Akbar get the Ibadat Khana built? इबादत खाने का निर्माण कब करवाया था? 1562, 1562, 1575, 1579, 1582। और इन चारों ईयर्स को भी आपको बताना है कि यह कोई ना कोई घटनाएं इनमें हुई थी, कोई ना कोई कार्य अकबर ने किए थे, इसे भी बताइएगा। तो आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगे तो please like, share, subscribe and bell icon जरूर दबाएं। Thank you दोस्तों।